हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Him Darpan पर। दोस्तों, आज हम बात करेंगे general Science के बारे में। आप सभी को पता है कि हिमाचल प्रदेश में जितने भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम होते हैं उनमें general Science जरूर पूछा जाता है। तो उसी को हमने ध्यान में रखते हुए आप सभी के लिए general Science के कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन को लेकर हम आपके लिए आए हैं। तो दोस्तों, यहाँ पे जितने भी क्वेश्चन हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो आप वीडियो को अंत तक जरूर देखें और यह आपको आने वाले जितने भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम है उनमें देखने को मिल सकते हैं। तो आप वीडियो को अंत तक जरूर देखें और जो हमारे चैनल पर नया आया है उन सभी से रिक्वेस्ट रहेगी कि हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो आज का जो हमारा पहला प्रश्न रहेगा वो रहेगा पेनिसिलिन की खोज किसने की थी। अक्सर एग्जाम में देखने को मिलता रहे क्वेश्चन। तो इसका जो उत्तर रहेगा दोस्तों वो है अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने। जो अलेक्ज-, जो अलेक्जेंडर फ्लेमिंग था उन्होंने पेनिसिलिन की खोज की थी। जो पेनिसिलिन एंटीबायोटिक दवा का एक रूप है जो बैक्टीरिया पैदा करने वाले संक्रमण को दूर करता है। तो इसकी डिटेल भी इस तरह से साथ में है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, क्रिस्कोग्राफ का आविष्कार किसने किया था? तो दोस्तों जो क्रिस्कोग्राफ है उसका आविष्कार जेसी बोस ने किया था और दोस्तों ये भारतीय वैज्ञानिक थे। तो जो इनका पूरा नाम है वो है जगदीश चंद्र बोस। इन्होंने क्रिस्कोग्राफ का उपयोग, आविष्कार किया था। और इसका कार्य क्या होता है दोस्तों? तो इसका कार्य होता है पौधे के विकास को मापना। तो यहाँ से इस तरह से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपसे, जो HP Police की तैयारी कर रहे हैं या जो अदर एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उनसे पूछ लिया जा सकता है कि क्रिस्कोग्राफ किसके लिए प्रयोग किया जाता है। तो क्रिस्कोग्राफ पौधे के विकास को मापने के लिए प्रयोग किया जाता है। तो नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, कार्बोहाइड्रेट का डैश में पाच में शुरू होता है, जो पाचन होता है जो कार्बोहाइड्रेट का वो कहाँ से होता है? वो होता है मुख से। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, प्राचीन काल में दही जमाने का बायोटेक्नोलॉजी की प्रक्रिया में निम्न जीव का आवश्यकता होती थी। तो प्राचीन काल में दही जमाते थे तो उसमें जीवाणु की आवश्यकता होती थी। तो इसकी डिटेल देखेंगे हम। प्राचीन काल से दही जमाने का बायोटेक्नोलॉजी की प्रक्रिया में जीवाणु की आवश्यकता होती थी। दही जमाने के लिए दूध को 30 से 40 सेल्सियस डिग्री तक उबालने के बाद ठंडा कर उसमें एक चम्मच दही डाली जाती थी, क्योंकि दोस्तों जो दही होती थी उसमें जो लैक्टिक अम्ल जीवाणु होते हैं वो जो दूध में मिल जाते थे और कुछ ही घंटों के बाद वो फैल जाते थे और तेज़ी से बढ़ने लगते थे और उससे पूरे दूध को वो दही में जमा देते थे। तो ये कारण, ये प्राचीन काल में इस विधि का प्रयोग किया जाता था। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, मनुष्य के शरीर के रक्त का पीएच मान है। तो जरूरी क्वेश्चन है दोस्तों, जो मनुष्य का शरीर में रक्त का पीएच मान है वो 7.4 है और एक वयस्क में औसतन 5 से 6 लीटर खून होता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, परमाणु रिएक्टरों में ग्रेफाइट को डैश के रूप में प्रयोग किया जाता है। तो इसका जो उत्तर है दोस्तों वो है मॉड्यूलेटर के रूप में, जो मॉड्यूलेटर के प्रयोग में रिएक्टर में इसका प्रयोग किया जाता है जो ग्रेफाइट होता है। तो इसकी डिटेल देखेंगे हम।
परमाणु रिएक्टर का प्रयोग बिजली उत्पादन के लिए परमाणु ऊर्जा संयंत्रों में किया जाता है। ये आमतौर पर ग्रेफाइट और CO2 cold, जो कोल्ड होता है ग्रेफाइट में होता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, डेसिबल इकाई का प्रयोग किया जाता है। जो डेसिबल इकाई होता है दोस्तों यह ध्वनि की तीव्रता को मापने के लिए किया जाता है। इस तरह से एग्जाम से पूछ क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि ध्वनि की तीव्रता के लिए किस यूनिट का प्रयोग किया जाता है, तो वो डेसिबल है। तो इसकी डिटेल देखेंगे, ध्वनि की तीव्रता मापने के लिए डेसिबल इकाई का प्रयोग किया जाता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, डॉट्स नामक इलाज किस बीमारी के लिए किया जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, इस तरह से क्वेश्चन HP Police में देखने को मिलते हैं। तो इसका जो उत्तर है वो ट्यूबरक्लोसिस या क्षय रोग। तो डॉट्स यहाँ से फुल फॉर्म देखेंगे, directly observe treatment short course, जिसमें टीबी डॉट्स के रूप में जाना जाता है। तो next question next question next question की बात करेंगे, भोपाल जो भोपाल कांड में कौन सी गैस थी? भोपाल में कांड हुआ था तो उसमें कौन सी गैस थी? जो मिथिल आइसोसाइनेट, जो मिथिल आइसोसाइनेट जो गैस थी वो भोपाल कांड में आ, हुई थी, लीकेज हुई थी। तो इसके बारे में हम डिटेल देखेंगे। जो भोपाल गैस त्रासदी तीन दो दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी की रात को मध्य प्रदेश के भोपाल में यूनियन कार्बाइड इंडिया लिमिटेड कीटनाशक संयंत्र में हुई थी। यहाँ पे जो पाँच लाख से अधिक लोग मिथाइल ऑक्सोसाइट ऑक्सोसाइनेट गैस और अन्य रसायनों के संपर्क में आ गए थे, इसलिए ये उस टाइम भोपाल कांड हुआ था। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, कौन सी चीज़ एक अलग कौन सी चीज़ एक आग की भट्टी में लावा के रूप में प्राप्त किया जाता है? तो इसका जो उत्तर है वो है कैल्शियम सिलिकेट। जो कैल्शियम सिलिकेट है वो आग की भट्टी में लावा के रूप में प्राप्त किया जाता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, दालें निम्नलिखित में से किसकी प्रचुर स्रोत है? तो इसका जो उत्तर है दोस्तों, जो दालों से हमें प्रचुर मात्रा में मिलता है वो है प्रोटीन। तो दालें प्रोटीन का एक प्राकृतिक स्रोत है। यह फलदार पौधों के परिवार में पौधों का खाद्य भी है। तो दाल दालें मुख्य रूप से शुष्क शुष्क जो शुष्क क्षेत्र होते हैं उसमें उगाने वाली वार्षिक फसल है। उदाहरण चना, मटर, बीन्स आदि ये इसके उदाहरण है। विद्युत दर्शी का डैश द्वारा आविष्कार किया जाता है। तो इसका जो आविष्कार किया था वो किया था विलियम गिलबर्ट ने। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, सूर्य के चमकीले भाग को डैश कहते हैं। तो इसका जो उत्तर है दोस्तों प्रोटोस्फीयर।
जो सूर्य का चमकीला भाग होता है वो होता है प्रोटोस्फीयर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, रंजक जो रंजक होता है या डाई बनाने में किस रासायनिक यौगिक का उपयोग किया जाता है? तो वो जा किया जाता है पोटासियम कार्बोनेट का। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, महासागर की गहराई को मापने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? तो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, इस तरह से क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिलते हैं, तो वो है फैदोमीटर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, which blood groups is universal donor? तो वो है ओ नेगेटिव। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की? जे जे थॉम्सन। गुर्दे की पथरी डैश में बनती बनी होती है। जो गुर्दे की पथरी है वो कैल्शियम ऑक्सी ऑक्सलेट से बनी होती है। जो गुर्दे की पथरी होती है वो कैल्शियम ऑक्सलेट से बनी होती है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, शरीर का कौन सा भाग निमोनियम रोग से प्रभावित होता है? जो निमोनिया होता है तो उसमें फेफड़े को वो प्रभावित करता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, कौन सी मानव शरीर की सबसे बड़ी कोशिका है? तो तंत्रिका कोशिका, जो नर्वस सिस्टम है यह मानव शरीर की सबसे बड़ी कोशिका है। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, अपने दोस्तों को जरूर शेयर करना और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। Thank you.